तो हेलो फ्रेंज मैं हूँ प्रतम और आप देख रहे हूँ प्रतम लाइन आर्टिस यूटूब चैनल और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको शेडिंग और ब्लेंडिंग करें कलर पैंसिल पैंसिल और पैंसे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंज जैसा कि मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में पताया था कि किस तरीके से आप ग्रेट लाइन का यूज करके आप आसानी से किसी का भी फेस ड्रॉब कर सकते हो आसानी से आप आउट लाइन बना सकते हो तो friends जिसने भी पिछली वीडियो नहीं देखी है वीडियो के description में मैंने link दे रखा है तो आभी जाके आप वीडियो को देख लिजिए तो friends सबसे पहले मैं कोरेक आगस पर आप लोगों को बताऊंगा कि color pencil pencil और ball pen से shedding और blending के से करे तो शुरुआत करते हैं color pencil से तो friends यहाँ पर आप देखी सकते हूँ कि यह मैं यूज करता हूँ यह है doms की pencil और यह बहुत इस अच्छी चलती है दोस्तों इसी का मैं ज्यादा यूज करता हूँ यह color pencil का तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से शेडिंग करूगा तो friends आप देखी सकते हूँ कि मैं किस तरीके से आपको बता रहा हूँ शेडिंग की trick पहले दबा कर किजिए और उसके बाद आपको हलका हलका draw करना है और यह है शेडिंग दोस्तों इसे कहते हैं शेडिंग पर अब इसे करना है blending तो friends जैसा कि आप देखी सकते हूँ कि यह ज्यादा smooth नहीं लग रहा है मैंने shedding के लिए पर यह ज्यादा smooth नहीं लग रहा है और आप इसे smooth कर सकते हो इब्दम चिकना कर सकते हो यहाँ से तो केसे करें? पहले फर्ष्ट आपको white pencil लेनी है और यह doms pencil में ही होगा यह तो मुझा नहीं पता पर मैं तो जादा doms की pencil यूज करता हूँ तो आपको मैं यह white pencil लेनी है और यहाँ से इसे smooth बनाना है तू देखिए दूस्तो गें इस तरीके से smooth करता हूं तो आप जैसा कि आप देख किसकते हो कि यह smooth हो रहा है तो इसे कहते है blending तो देखे हां आपने किस तरीके से ये पुरा smooth हो गया है यह white pencil का यूज करते हैं आप blending भी कर सकते हो तो देखा दूस्तों आपने किस तरीके से मैंने color pencils वे shedding और blending की तो आपको भी इसी trick का use करके shedding और blending कर सकते हो दूस्तों और आपको domes की pencil ही use करने है दूस्तों domes की pencil बहुत ही smooth और अच्ची चलती है दूस्तों और आपका कागस स्मूथ हो तो ये white color की pencil से आप blending करने की भी जरूरत नहीं है दोस्तों जो मैं कागस यूज करता हूँ वो ज्यादा स्मूथ नहीं है इसलिए ये trick मैंने आपको बताईजीए आपका कागस भी स्मूथ नहीं होगा तो आप इस trick से आप blending आराम से कर सकते हो तो friends ये तो मैंने आपको color pencil से बताया और चली अब मैं ball pen से भी बता देता हूँ और ball pen कौन सी यूज करनी है आपको फिलाल तो मैंने ये SS की ये फिलाल तो मैं SS की पिलोंग 07 की अभी तीन रुपे की साथी simple pen यूज कर रहा हूँ पर आपको आपको कोई भी कोई भी यूज कर सकते है पर एक बात का ध्यान रखना है कि pen ज्यादा दार्क ना हो तो फ्रेंड्स जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं ये शेडिंग स्टार्ट कर रहा हूँ इससे और इससे शेडिंग करें तो बहुत ही कैरफूल होके दोस्तों कैरफूली शेडिंग करें साउधा नहीं रखें दोस्तों क्यूंकि यह pen है यह दोस्तों हो रहा है पर जिसा होना चाहिए वेसा नहीं हो रहा है तो बहुत ही हलका हलका करना है दोस्तों आपको और ब्लैंडिंग की बात करें बॉल्पेन से किसी ब्लैंडिंग करते हैं तो जैसे कि आप मैं यह मेरी उंगली पर इस तरह से घिस कर बौर्ट टाइम टक एसा करके और ज्यादा दबाना नहीं है धोस्तो इस तरीके से आप आराम से ब्लैंडिंग भी कर सकते हो पर इतना ज़ादा भी नहीं होगा दोस्तों जिसा कि आप देखी सकते हो कि यहाँ पर यह सही से हो रहा है आपको पेन ज़्यादा दार्क नहीं लेनी है दोस्तों तभी यह ठीक से होगा मैंने थोड़ी दार्क पेन लिए इसलिए यहाँ पर नहीं हो रहा है तो जैसा कि आप देखी सकते हो कि मैंने इस तरीके से आपको बताया और दूसरा तरीका है थोड़ा पानी लगा कर कीजे और एक दोस्तों रूई लीजे और इसे पानी में भीगो कर आप एक बार प्राइ कीजे बहुत ही दोस्तों मुश्बिल होता है वाल पैन से शेडिंग क चुका बढ़क करना और फिर भी मैं आप लोगों को बता रहा हूं नहीं आप देखी सक्थे को ये थोड़ा बहुत हो रहा है तो दोस्तों आपने जिसा की देखा कि किस तरीक से मैंने ये शेडिंग और ब्लेंडिंग बताई आपको और दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि पैंसिल से किसे शेडिंग और ब्लेंडिंग करें और दोस्तों इसमें पैंसिल में ज्यादा त्रीक होती है कि शेडिंग और ब्लैंडिंग की तो मैं जितनी हो सके उतनी बताने की कोशिश करूंगा आपको तो चलिए यह मेरे पास है दॉम्स की पैंसिल इसे जरूरी नहीं है कि आप शेडिंग की एक्स्ट्रा पैंसिल ले कि एच भी तू भी सिर्फ इससे भी काम चला स सकते हो आप यह पैंसिल और एक चारगोल पैंसिल तो चलो अब इससे में आपको शेडिंग करके दिखा देता हूँ कि तो जैसा कि आप देखी सकते हो कि मैं किस तरीके से इसे शेडिंग कर रहा हूं और यह आप देख सकते हो कि यह ज्यादा दार्क नहीं हो रहा है तो यहाँ पर आपने देखा कि यह मैंने शेडिंग की अब आप चाहो तो इससे ज्यादा दार्क भी कर सकते हो बॉल पैन का यूज करना हो तो बॉल पैन का यूज कीजिए तो चलिए आपको पहले बॉल प पेन जयासा कि आप के सकते हो यह ब्लैक पेन है और इसम poking यहासे तरक कर रहा हूं है और इसी तरह तरह से मैं स्केज बनाता हूं दोस्तो इस ट्रीक का उसक Straße तो निद भी करता हूं और यह चारगोर पैंसिल है यह भी मिल जाएगी आपको इस्टेशनरी में जाके एक बार फ्राइ किज़े चेक किज़े और वही आप चार कुल पैंसिल का यूज से पहले ही करना हो पड़ता है दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यह जादा दार के और यह मैंने शेर्डिंग करना बहुत मुश्किल होता है और यह थोड़ा हो जाएँ उसके बात आप दॉम्स की पैंसिल से आप इस तरह से करके इसा कर सकते हो शेर्डिंग अब करते हैं आप ब्लैंडिंग केसे करें ब्लैंडिंग के लिए आप एक रूई ले ले जाए अब जैसा कि आप देख सकते कि मेरे पास एक रूई है इससे मैं आपको बताता हूँ तो आपने देखा कि मैंने किस तरीके से इसे ब्लेंडिंग किया तो आप यहाँ पर भी कर सकते हो तो इस तरीके से आप आसानी से इसे स्मूथ हो और जारा चिकना कर सकते हो दोस्तो तो फ्रेंड्स जैसा कि आप यहाँ पर देखी सकते हो कि मैंने इस तरीके से डॉंग्स पैंसिल और ब्लेक पैंसे इस तरीके से स्केज बनाया है तो कितना रियलिस्टिक लग रहा है और यह बहुत ही छोटा साइज है और मैंने एप्डम पर्फेक्ट बनाया है और ग्रीड लाइन का यूज भी नहीं किया है और भी आपको स्केश डिखाता हूँ मैं तो फ्रेंस जैसा कि आप पर देखी सकते हो कि यह है श्रदा कपूर और आधितिय रॉय कपूर और यहाँ पर देखी सकते हो कि कितना रियलिस्टिक मैंने बनाया है उसी ट्रिक का यूज करके यह सब मैंने बनाया है जितना ही ट्रिक आपको मैंने बताई थी और friends आप यहाँ पर देखी सकते हो कि यह अक्षै कुमार और इनकी भी मैंने drawing बनाई है और बिल्कुल मैंने gridline का use नहीं किया है दोस्तो इसमें और दोस्तो जितनी है मैंने आपको trick बताई थी उसी trick से मैंने यह बनाया है दोस्तो देखी सकते हो कि कितना realistic लग रहा है दोस्तो यह बहुत ही realistic लग रहा है दोस्तो और जितने मैंने ज्यादा materials भी use नहीं किये और दोस्तो यह मैंने smooth कागस पर बनाया है और यहाँ पर मैंने charcoal pencil से यहाँ उनकी पड़चाई बनाया दिये और बात करते हैं तो ball pen की और मैंने paint से भी एक drawing बनाई है तो आपको अभी मैं दिखाता हूँ जैसा कि आप यहाँ पर देखी सकते हो कि मैंने किस तरीके से यह बनाया है और उसी trick का यह पानी से ही मैंने यह किया यह सब और यहाँ पर मैं हलका हलका बनाया है थोड़ा दोस्तो कोई ज्याधा महेंगी ball pen भी नहीं लिए जरूरी नहीं कि दूस्तो ज्याधा materials ही चाहिए आपको drawing करने के लिए कम materials में भी बना सकते हैं दूस्तो तो वीडियो पसंब आया है तो मेरे चाने को कर दीजे subscribe और दबा दीजे वो bell डाईकन और please मेरे वीडियो को share जरूर कई कीजियर उस्तो बहुत ही कम subscriber है मैरे तो please आप लोगों की help चाहिए Please मेरे चाने को subscribe कर दो और please share कर दो इस video को मिलते हैं next video में दोस्तो बाइ झाल झाल